दोस्तों, आप जानते होंगे कि कार बनाने वाली कंपनी Maruti Suzuki हर साल बहुत ज़्यादा मात्रा में अपनी गाड़ियां बेचती है। जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, उनमें से 10 में से 6 लोगों के पास Maruti Suzuki गाड़ी होगी। comment सेक्शन में comment करके जरूर बताएं कि कौन सी गाड़ी है आपके पास। लेकिन क्या आपने सोचा है कि कौन सी ऐसी कंपनी है जो Maruti Suzuki को पछाड़ सकती है? आज भारत में Maruti Suzuki कंपनी को पछाड़ने की शुरुआत एक कंपनी ने कर दी है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Tata Motors की, जिसने भारत देश की सबसे सस्ती कार टाटा नैनो को लॉन्च किया था। चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि टाटा कंपनी कैसे Maruti Suzuki कंपनी को पछाड़ने का काम कर सकती है। Maruti Suzuki कंपनी और Tata Motors कंपनी के मुकाबले की बात करें, लेकिन उससे पहले बात करते हैं कैसे Maruti Suzuki कंपनी की गाड़ी हर घर की गाड़ी बनी। Maruti Suzuki की शुरुआत 16 नवंबर 1970 को हुई थी। इस कंपनी का पहले नाम Maruti technical services private limited था। उसके बाद जून 1971 में मारुति मोटर्स लिमिटेड की शुरुआत हुई। सरकार ने कार बनाने की जिम्मेदारी संजय गांधी को दी थी, लेकिन ये कंपनी कार बनाने में नाकाम रही और सन 1980 को संजय गांधी की मौत हो गई। अब सरकार मारुति मोटर्स कंपनी को बचाने के लिए ऐसी कंपनी को ढूंढने लगी जो इनकी कार बनाने में सहायता कर सके। सरकार जब कंपनी ढूंढ रही थी तब उनकी नजरों में जापान की कार बनाने वाली कंपनी Suzuki आई। इसके बाद साल 1982 को मारुति उद्योग लिमिटेड और जापान की कंपनी Suzuki ने एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए और दोनों कंपनी साझेदारी में आ गई। ऐसे बनी देश की सबसे बड़ी कार कंपनी Maruti Suzuki. शुरुआती दिनों में Maruti Suzuki कंपनी जापान से गाड़ियों को मंगवाती थी। इस बीच चालीस हजार कार Maruti Suzuki कंपनी ने जापान से खरीदने का काम किया। इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरासी में भारत में गाड़ियों को बनाना शुरू किया गया और सबसे पहले बनने वाली गाड़ी थी मारुति 800। ये कार मार्केट में आते ही पॉपुलर हो गई। मारुति कार के पहले मॉडल को गुड़गांव के हरपाल सिंह ने खरीदा था। इस कार की चाबी को प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने हरपाल सिंह को दी थी। मारुति 800 के बाद Maruti Suzuki ने बहुत सारे मॉडल बाजार में उतारे। सन उन्नीस सौ चौरासी में मारुति वैन, सन उन्नीस सौ पिचासी में जिप्सी, सन 1990 में पहली सीडान 1000 लॉन्च की। उसके बाद सन उन्नीस सौ तिरानवे में मारुति जेन, सन 1999 में बेलेनो और वैगनार को बाजार में उतारा। इसके बाद सन 2000 में मारुति ने अपने ऑल्टो कार को बाजार में उतारा। तब से लेकर आज तक Maruti Suzuki ने अपने बहुत सारे मॉडल लॉन्च किए। Maruti Suzuki ने देश के लोगों में अलग स्थान बना लिया है। आज के समय में ज्यादातर लोगों की पसंद Maruti Suzuki कंपनी है। Maruti Suzuki देश में सबसे ज्यादा कार बेचने वाली कंपनी है।
Maruti Suzuki एक ऐसी कंपनी है जो आम लोगों का ध्यान रखकर कार को तैयार करती है, लेकिन अब ये बातें सुनने में आ रही है कि Maruti Suzuki कंपनी खत्म होने की कगार पर है। ऐसे सुनने में आ रहा है कि Maruti Suzuki कंपनी को Tata Motors कंपनी पीछे छोड़ सकती है। इसके पीछे क्या कारण हो सकता है कि देश की इतनी पुरानी कंपनी का अस्तित्व खतरे में है। बात करते हैं Tata Motors कंपनी की। टाटा कंपनी भारत की एक ऐसी कंपनी है जिसकी रतन Tata ने स्थापना की थी। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में रतन Tata ने पहली टाटा एसयूवी सिएरा को बाजार में उतारा था। इस कार को देखने के लिए लोगों में काफी उत्साह था। ये देसी कार कंपनी का पहला मॉडल था क्योंकि इसकी इंजीनियरिंग से लेकर बनाने तक पूरी तरह से देसी दिमाग लगाया गया था। उसके बाद सन उन्नीस सौ चौरानवे में Tata Motors ने टाटा सुमो को लॉन्च किया। Tata Motors का नसीब उन्नीस सौ अट्ठानवे में बदला जब Tata Motors ने पांच सीटों वाली कार टाटा इंडिगो को लॉन्च किया। इस कार को पूरे भारत में बहुत पसंद किया गया। उसके बाद साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही Tata Motors ने उस समय की सबसे ताकतवर एसयूवी टाटा सफारी लॉन्च की। इसके बाद सन 2008 में रतन Tata ने बहुत समय पहले देखा हुआ सपना पूरा किया और जनवरी 2008 में Tata Motors ने भारत की सबसे सस्ती कार टाटा नैनो को लॉन्च किया। टाटा नैनो कार इतनी हिट नहीं हुई जितनी रतन Tata को इस कार से उम्मीद थी। उसके बाद Tata Motors ने आने वाले फ्यूचर के हिसाब से गाड़ियों को तैयार करना शुरू किया। 2016 में Tata Motors ने बाजार में Tata Tiago, Tata Altroz, Tata Tigor, Tata Punch, Tata Nexon, Tata Harrier, Tata Safari बहुत सारे मॉडल लॉन्च किए। ये सभी कारें लोगों को खूब पसंद आई। अब के समय में Tata Motors ने हुंडई मोटर्स को पीछे छोड़ते हुए देश की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी कार बनाने वाली कंपनी बन गई है। पहले टाटा कंपनी और Maruti Suzuki कंपनी में कोई बराबरी नहीं थी। Maruti Suzuki पिछले कुछ महीनों से कार बेचने के मामले में पिछड़ रही है, वहीं Tata Motors कारों को बेचने में सफल हो रही है। ऑटो एक्सपर्ट्स की माने तो वो समय दूर नहीं जब Tata Motors Maruti Suzuki को पीछे छोड़कर भारतीय बाजार में अपना दबदबा बना लेगी। आइए अब बात करते हैं कि Tata Motors कंपनी ऐसा क्या कर रही है जो Maruti Suzuki को पछाड़ सकती है। आपको पता ही होगा कि पेट्रोल की बढ़ती कीमत और वातावरण को ध्यान में रखते हुए सरकार ने इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की है। सरकार का टारगेट है कि सन 2030 तक सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल ही रोड पर दिखने चाहिए। इसलिए सरकार इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने वालों को अलग-अलग ऑफर्स भी दे रही है ताकि लोगों की इलेक्ट्रिक व्हीकल की ओर दिलचस्पी बढ़े और लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को पसंद भी कर रहे हैं। Tata Motors ने दो इलेक्ट्रिक कार को भी लॉन्च किया है, लेकिन Maruti Suzuki ने एक भी इलेक्ट्रिक कार को लॉन्च नहीं किया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2025 तक Maruti Suzuki अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार लॉन्च कर सकती है। तब तक Tata Motors Market में अपना अधिकार जमा सकती है। यही वजह हो सकती है कि Tata Motors Maruti Suzuki को पछाड़ सकती है। आपकी पसंदीदा कार कंपनी कौन सी है, हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें।